नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का Bright Publication के यूट्यूब चैनल पर, जहां अभी हम लोग क्लास नाइन्थ के मैथ्स का पंद्रहवां अध्याय जिसका नाम है प्रायिकता, इस अध्याय से जितने भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव सवाल है उन सब का अध्ययन करने वाले हैं। आप लोगों ने निश्चित रूप से Bright Publication के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में इस चैनल पर हम लोगों को आ, सभी विषयों की पढ़ाई मिलने वाली है और आपका लाइव क्लास भी बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है। अभी हम लोग प्रोबेबिलिटी यानी प्रायिकता के बारे में पढ़ने वाले हैं और ये आपकी किताब का सबसे अंतिम अध्याय है, तो निश्चित रूप से, और इससे एक सवाल आता ही आता है निश्चित रूप से, तो आप लोग बहुत ही अच्छे से इसको ध्यान से देखिएगा। पहला सवाल है, प्रायिकता के संबंध में पहली पुस्तक किसने लिखी थी? तो प्रायिकता के संबंध में पहली पुस्तक लिखी थी जे कार्डन ने। किसने लिखी थी बाबू? जे कार्डन ने लिखी थी। प्रायिकता के संबंध में पहली पुस्तक जे कार्डन ने लिखी थी, है ना, the book on games of chance. इस किताब का नाम था book on games of chance, है ना। उस किताब को लिखा था जे कार्डन ने और प्रायिकता के बारे में लिखी जाने वाली वो पहली किताब थी, है ना। तो इसका आंसर हो, सही आंसर हो गया बी। प्रायिकता के संबंध में पहली पुस्तक जे कार्डन ने लिखी है और कौन सी किताब लिखी है? Book on games of chance. हाँ, चलो तो ये याद रखो, एनसीईआरटी का सवाल है, आपकी किताब में ही दिया हुआ है। अगला सवाल है, अगर एक सिक्के को 200 बार उछाला जाए और चित आने तथा पट न आने की प्रायिकता ज्ञात की जाए तो इनका योग किसके बराबर होगा? ठीक है, तो ध्यान समझना। अब तो पहले एक बात याद रखो, अब एक बात याद रखो कि किसी भी घटना के घटने और उसके नहीं घटने की प्रायिकता का योग हमेशा एक के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? एक के बराबर। मतलब कि किसी घटना के घटने की प्रायिकता निकाले हम और उस घटना के नहीं घटने की प्रायिकता निकाले और दोनों को जोड़ दिए तो ये कितने, किसके बराबर आएगा? हमेशा एक के बराबर आएगा। ये बात याद रखना। और दूसरी बात ये याद रखना कि प्रायिकता हमेशा जीरो से एक के बीच में ही कोई संख्या होता है, है ना, एक से बड़ा नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये बात भी याद रखना। चलो अब यहाँ पे देखो, तो देखो प्रायिकता कैसे लिखते हैं हम लोग। यहाँ देखो ध्यान से देखोगे तो अगर एक सिक्के को 20 बार उछाला जाए तो चित आने तथा पट नहीं आने की प्रायिकता पूछ रहा है, है ना। माने कि दोनों परिस्थिति में चित आने की प्रायिकता ही पूछ रहा है और दोनों का योग माने दोनों को जोड़ने पर कितना आएगा ये पूछ रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले ये ध्यान दो कि अगर 20 बार सिक्के को उछाला जाए, 20 बार सिक्के को उछाला जाए तो रिजल्ट क्या होगा। जैसे पहली बार उछालोगे सिक्के को, पहली बार उछाला सिक्के को तो क्या आ सकता है, या तो हेड आ सकता है या फिर टेल आ सकता है, है ना। तो पहली बार जब सिक्के को उछाला गया तो उसका कुल संभावना क्या है, रिजल्ट की कुल संभावना कितनी है, दो है, दो बार है, या फिर या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा। उसी तरह से 20 बार जब उसी सिक्के को उछाला जाएगा तो कुल परिणामों की संभावना कितनी होगी, मतलब कितना परिणाम आ सकता है, बीस दूनी चालीस आ सकता है। ऐसे ही head tail head tail tail head tail head करके कुल क्या आ सकता है, बीस बार उछालेंगे तो चालीस बार आएगा, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं कुल अभिप्रयोग कितना हो जाएगा, कुल अभिप्रयोग या फिर अनुप्रयोग बराबर हो जाएगा चालीस, चालीस, ठीक है। और बीस बार उछाला जा रहा है, कितनी बार उछाला जा रहा है, बीस बार, तो हो सकता है कि बीसों बार चीत आ जाए या फिर बीसों बार पट आ जाए, है ना। तो अभिप्रयोगों की संख्या, अब ये सूत्र आप जैसे भी लिखना चाहें लिख सकते हैं ना। अभिप्रयोगों की संख्या कितना हो गया, बीस बार हो गया, ठीक है। अब पूछ रहा है चित आने की प्रायिकता, तो चित आने की प्रायिकता कितनी होगी, चित आने की प्रायिकता कैसे निकालते हैं हम लोग, जितने की संभावना है वो नीचे लिखेंगे, जितने की कितना रिजल्ट आ सकता है, बीस बार उछालने पर टोटल चालीस रिजल्ट आ सकता है, तो उसको नीचे लिखेंगे। और चित आने की संभावना है बीस बार, क्योंकि बीस बार उछाला गया है, है ना। तो ये कट के कितना आ गया, एक बटे दो आ गया, है ना। अब एक बटे दो आ गया चित आने की प्रायिकता। अब पट न आने की प्रायिकता क्या है, पट नहीं आने की प्रायिकता भी इसी के बराबर होगी ना। पट न, कब नहीं आएगा, जब चित आएगा, तो चित आने की प्रायिकता एक बटे दो है, तो पट नहीं आने की प्रायिकता भी एक बटे दो होगा। जब इस दोनों को जोड़ोगे तो किसके बराबर आएगा, एक ही के बराबर आएगा। एक बटे दो जोड़ एक बटे दो, क्या बटा पर का जोड़ करेगा दो हो जाएगा नीचे, एक जोड़ एक, दो बटे दो कट के कितना आया, एक के बराबर आया। तो ये हो गया आपका सही आंसर एक। देखिए अब एक किसमें, किस ऑप्शन में है, जिस ऑप्शन में होगा उसी को रंग दीजिएगा, है ना। कहाँ है, यहाँ पर है, ठीक है। चलिए, और एक बात भी और भी मैंने आप लोगों को बताया था, उसे भी आप लोग याद रखिएगा कि किसी भी घटना के घटने और नहीं घटने की प्रायिकता एक के बराबर होती है, है ना, मतलब उसको जोड़ देते हैं तब। और दूसरी बात की किसी भी घटना की प्रायिकता जीरो और एक के बीच में होती है। अगला सवाल है, नीचे, नीचे के संबंध में सिक्का का चित आने की प्रायिकता पी है और पट आने की प्रायिकता पी ई वन है, पी वन है, और पट आने की प्रायिकता पी वन है, सॉरी, और पट आने की, अच्छा ये एक्स्ट्रा लाइन लिख दिया है ना, पी है ना और पट आने की प्रायिकता, और पट आने की प्रायिकता पी वन है हो, तो कौन सा संबंध सत्य है? तो मैंने अभी बताया ना कि किसी भी घटना के घटने, है ना, और नहीं घटने की प्रायिकता का योग हमेशा एक के बराबर होता है, ये भी बताया। इसी को दूसरे शब्दों में आपके किताबों में क्या लिखा होगा कि किसी घटना के अनुकूल और परि प्रतिकूल, अनुकूल और प्रतिकूल, अनुकूल, अनुकूल का मतलब है कि जो होने वाला है और प्रतिकूल जो कि नहीं हो रहा है, है ना। तो अनुकूल, अनुकूल और प्रतिकूल परिस्थितियों की प्रायिकताओं का योग एक के बराबर होगा, इस तरह से आपकी किताब में लिखा हुआ होगा ना, मतलब उसका यही है, ठीक है। तो देखो चित आने की प्रायिकता है पीई, है ना, और पट आने की प्रायिकता है पी वन, है ना। अब ध्यान से समझना, इस दोनों का योग माने चित आ पी वन में क्या आया, पट आ गया, इसका मतलब क्या है कि चित नहीं आया। तो यहाँ घटना घट रही है, यहाँ घटना नहीं घट रही है, तो घटना घटने और घटना नहीं घटने की प्रायिकता का योग किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा, हमेशा एक के बराबर होगा। तो सही आंसर क्या है, ए है। याद रखना, किसी घटना के अनुकूल और प्रतिकूल परिस्थितियों के प्रायिकता का योग हमेशा एक के बराबर होता है। तो ये अनुकूल है, ये प्रतिकूल है, चित आ गया, ये पट आ गया, दोनों का उल्टा आ गया ना। तो एक में घटना अगर चित की घटना घट रही है तो दूसरे में नहीं घट रही है, है ना। तो किसी भी घटना के घटने और नहीं घटने की प्रायिकता का योग एक के बराबर होता है। तो सही आंसर हो गया हमारा ए। अगला सवाल है, किसी भी घटना की प्रायिकता निम्न के लिए निम्न में से कौन सही है? किसी भी घटना की प्रायिकता क्या होती है, अभी मैंने बताया ना, वो क्या होता है, हमेशा जीरो से वन के बीच में होता है। कहाँ होता है, जीरो से वन के बीच में होता है। और साथ ही एक और बात भी जान लो कि जीरो भी प्रायिकता होती है। किसकी प्रायिकता होती है, असंभव घटना की। किसी असंभव घटना की प्रायिकता होती है जीरो। जैसे कि हमने एक पासा फेंका, लूडो जो खेलते हैं है ना, उसको पासा बोलते हैं, तो वो हमने पासा फेंका है ना, तो उस पर सात आने की प्रायिकता क्या है, कितनी है प्रायिकता, सात आ सकता है क्या, कभी नहीं आ सकता है। तो इसका मतलब क्या है कि उसकी प्रायिकता शून्य है, जीरो है। क्यों? क्योंकि ये घटना असंभव है, है ना। और एक प्रायिकता किसका होता है, एक प्रायिकता होता है बिल्कुल ही निश्चित घटना का, है ना। जो घटना घटना निश्चित है उसकी प्रायिकता होती है एक, और बाकी किसी भी घटना की प्रायिकता जीरो और एक के बीच में ही आता है। कहाँ आता है बाबू, ये जीरो और एक के बीच में ही आता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर आपको दिख गया होगा, सही आंसर है इसका सी। किसी भी घटना की प्रायिकता के लिए निम्न में से सही है कि वो प्रायिकता जीरो तथा एक के बीच में होगा, जो कि ऑप्शन सी में है। अगला सवाल है, अनिश्चितता संख्यात्मक रूप में मापन किसकी सहायता से किया जाता है? तो अनिश्चितता संख्यात्मक रूप का क्या मतलब है, जो कि अनिश्चित है, हमको पता नहीं है ना, माने हम ऐसी किसी घटना के बारे में बोल रहे हैं जो कि हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, है ना। हम बस क्या कर रहे हैं, उसकी प्रायिकता बता रहे हैं, मतलब अंदाजा लगा रहे हैं कि कितना संभावना है उसका होने का, है ना। तो इसको क्या कहते हैं, अनिश्चितता संख्यात्मक रूप में मापन प्रायिकता की सहायता से किया जाता है। किसकी सहायता से, प्रायिकता की सहायता से, है ना। तो ये आपने परिभाषा में पढ़ा भी होगा किताब में, तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रायिकता, ए, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, एक निश्चित घटना की प्रायिकता इनमें से कौन होगा? अभी थोड़ी देर पहले बताए थे कि निश्चित घटना जो कि होना तय है, है ना, उस घटना की प्रायिकता क्या होगी, एक होगी। किसकी क्या होगी, एक होगी। और जीरो किसकी प्रायिकता होगी, जो कि असंभव घटना होगा उसकी प्रायिकता होगी जीरो। तो अगला सवाल है, देख लो, किसी असंभव घटना की प्रायिकता इसमें से कौन है, कौन है बाबू, जीरो है। किसी असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है, जीरो होती है। और किसी निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है। चलो अगला सवाल है, किसी भी उछाल में अनुकूल तथा प्रतिकूल घटनाओं का योग इनमें से कौन होगा? तो वही बात जो हम आपको उसी समय से बता रहे हैं, उसी को किताबी भाषा में यहाँ पे लिखा है कि किसी भी घटना के अनुकूल, किसी भी उछाल में अनुकूल मतलब कि होने की संभावना, प्रतिकूल माने कि नहीं होने की संभावना, और इस दोनों की प्रायिकताओं का योग, इस दोनों घटनाओं का योग इनमें से कौन होगा? तो मैंने बताया था ना कि किसी भी घटना के होने और नहीं होने की प्रायिकता का योग एक के बराबर होता है, वही बात यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ये एक होगा, यानी कि किसी भी उछाल में अनुकूल तथा प्रतिकूल घटनाओं का योग एक के बराबर होगा। ठीक है बाबू, अगला सवाल देखते हैं। इनमें से किसी प्रायिकता की घटना कौन नहीं हो सकता है? कौन नहीं हो सकता बताओ? जीरो किसी भी प्रायिकता की घटना, किसी भी घटना की प्रायिकता हो सकती है कि नहीं? बिल्कुल हो सकती है। जब वो घटना असंभव हो तो उसकी प्रायिकता जीरो होगी, तो ये सही है भाई, ये हमारा आंसर नहीं है। एक भी होता है प्रायिकता कब? जब घटना निश्चित हो, तब क्या होता है? एक होता है प्रायिकता, है ना। अगला है तीन बटे दो। देखो तो तीन बटे दो जो है किसके बराबर होता है? इसके बराबर होता है, है ना, यानी कि 1.5 होता है। इसका मतलब क्या है कि तीन बटे दो एक से बड़ा है, तीन बटे दो क्या है? एक से बड़ा है। और हम लोगों ने इससे पहले पढ़ा था कि प्रायिकता जो है किसी भी घटना की प्रायिकता जीरो और एक के बीच में होती है, एक से बड़ी नहीं होती है। तो इन सब में तीन बटे दो जो है वह किसी भी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकता है। तो इसका सही आंसर हो गया सी, तीन बटा दो किसी भी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकता है। अगला सवाल है, एक पासे को एक बार उछाला गया, तीन और चार अंक आने की प्रायिकता क्या होगी? चलो तो जब एक पासे को उछाला गया तो कुल कितने परिणाम आ सकते हैं, कुल कितनी संभावनाएं हैं? तो बताओ कुल अनुप्रयोग कितने हैं, कुल परिणाम कितने हैं बताओ। एक पासे को उछाले हुए जैसे जिसे लूडो खोलते हो तो कितनी क्या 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 संख्या आ सकता है? छह संख्या आ सकता है, तो छह परिणाम है। तीन और चार अंक आने की प्रायिकता क्या है? तीन और चार कितने अंक है? दो अंक है, है ना। तो तीन में से तीन या चार में से कोई एक आने की संभावना कितनी बार है? तो हमारे पास कितने रिजल्ट आने चाहिए, माने कितनी घटनाएं घट रही हैं, कितनी घटनाएं घटनी चाहिए? दो घटनाएं घट रही हैं, या तो तीन या तो चार, ठीक है। तो दो बटे छः, तो प्रायिकता क्या हो गया? दो बटे छः हो गया, ये किसके बराबर हो गया? एक बटे तीन हो गया। क्या है एक बटे तीन? यहाँ पे डी, तो ये हो गया हमारा सही आंसर, ठीक है। कुल संभावना जो है वो नीचे लिखेंगे और जितनी बार घटना घट रही है उसको ऊपर लिखेंगे, है ना। चलो अगला सवाल देखते हैं।
एक पासे को एक बार उछालने पर विषम संख्या आने की प्रायिकता निम्नलिखित में से कौन है? तो चलो, कुल परिणाम क्या है, कुल संभव परिणाम क्या है, मतलब कितने परिणाम आ सकते हैं। एक पासे को फेंकेंगे तो छः परिणाम आ सकता है, छः को संख्या आ सकता है कोई भी, उसमें से विषम संख्या कौन कौन है, एक है, दो है, सॉरी एक है, तीन है और पाँच है। तो कितनी विषम संख्या है, तीन विषम संख्या है, यानी कि तीन घटनाएं घट सकती हैं। कुल घटनाएं हैं छः और घटनाएं घट सकती हैं कितनी, तीन, है ना। इस तीनों में से कोई एक आ सकता है। तो प्रायिकता क्या हो गया, तीन बटे छः हो गया, इसको काट दो, एक बटे दो। तो एक पासे को एक बार उछालने पर विषम संख्या आने की प्रायिकता कितनी है, एक बटे दो है। ये हो गया हमारा सही आंसर। अगला सवाल है, एक बैग में, ध्यान से समझना आप, एक बैग में तीन लाल दो ब्लू मार्बल है, यादृच्छा एक मार्बल को निकाल दिया जाता है तो ब्लू मार्बल के लिए प्रायिकता क्या होगी। ध्यान से समझो, यादृच्छा का मतलब है कि बिना सोचे समझे बिना देखे ऐसे हाथ निकाला लगाया और निकाल दिया, तो ब्लू मार्बल आने की कितनी संभावना है। तो देखो सबसे पहले तो देखो कितनी संभावनाएं हैं, है ना, कुल कितनी संभावनाएं हैं। तो कुल कितने मार्बल है, तीन लाल है दो ब्लू है, यानी कि कुल पांच मार्बल है, कुल पांच मार्बल है। तो जब हाथ लगाएंगे तो पांचों में से कुछ भी निकल सकता है, तो पांच मार्बल है हमारे पास, कुल संभावनाएं पांच है, ठीक है। अब पूछ किसका रहा है प्रायिकता, प्रायिकता पूछ रहा है ब्लू मार्बल का, तो ब्लू मार्बल कितना है, दो गो है, तो ऊपर में दो लिख दिए, है ना। तो घटना कितनी घट सकती है, दो घटनाएं घट सकती है, तो दो ऊपर में हो गया, पांच नीचे में हो गया, यही हो गया प्रायिकता। देखो तो दो बटे पाँच कहाँ पे है, कौन से ऑप्शन में है, बी में है, तो बी हो गया हमारा सही आंसर, दो बटे पाँच। अगला सवाल है, अच्छी तरह मिली जुली बावन पत्तों के कार्ड से एक कार्ड निकाल दिया जाता है, लाल रंग के बादशाह के लिए प्रायिकता क्या होगी। तो देखो ध्यान से, आ, ये भी आसान सवाल है, है ना। बावन संभावनाएं है ना, बावन को कार्ड है, इसका मतलब क्या है कि कोई भी एक निकाल सकता है हम लोग, कोई भी एक निकल सकता है, तो इसका मतलब क्या है, बावन संभावनाएं। कुल कितनी संभावनाएं, बावन संभावनाएं। और प्रायिकता किसकी पूछ रहा है, लाल रंग के बादशाह की। तो लाल रंग का बादशाह कितना होता है, लाल रंग का बादशाह होता है दो गो, तो दो बटे बावन कर दिए। अब इसको काट दो, कितनी बार में कटेगा, एक बटे छब्बीस बार में कटेगा, तो एक बटे छब्बीस ही क्या हो गया हमारा सही आंसर हो गया। यानी कि अच्छी तरह मिली जुली बावन पत्तों के कार्ड से अगर एक कार्ड को निकाल दिया जाता है तो लाल रंग के बादशाह के लिए प्रायिकता होगी एक बटे छब्बीस। कितने होगी बाबू, एक बटे छब्बीस। तो देखो तो एक बटे छब्बीस है ऑप्शन में, यहाँ पर है डी में, तो यही हो गया हमारा सही आंसर डी। अगला सवाल है, देखो एक पासे को फेंका जाता है, ठीक है, एक पासे को फेंका गया तो सबसे पहले तो जैसे ही एक पासा फेंका गया तो कुल परिणाम कितना है, छः है, है ना, छः परिणाम आ सकता है कुछ भी। तो पाँच से कम आने की प्रायिकता क्या है, तो ध्यान से देखना, पाँच से कम आने की प्रायिकता का मतलब क्या है, एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है। ये चार संख्याएं आएंगी तो ये क्या हो गया, पाँच से कम होगा। तो पाँच से कम आने की प्रायिकता में कितनी घटनाएं हैं, चार घटनाएं हैं, तो चार बटे छः हो गया। काटोगे तो कई बार में कटेगा, आ, दो बार में, तीन बार में कटेगा, तो दो बटे तीन आ गया। कितना आ गया बाबू, दो बटे तीन आ गया। तो चलो अब देखते हैं ऑप्शन में दो बटे तीन कहाँ पर है। तो यहाँ ऑप्शन में एक बटे छः, एक बटे तीन, दो बटे पाँच और छः बटे पाँच है ना। यहाँ पे सही आंसर होगा दो बटे तीन, है ना, तो बी होगा हमारा सही आंसर। ये आपको सुधार के मिलेगा, ठीक है। चार बटे छः, चार संख्याएं आ रही हैं और कुल परिणामों की संख्या छः है, जाहिर सी बात है एक दो तीन चार ही पाँच से कम होता है, है ना, दोनों को काटोगे दो बटे तीन आएगा, तो यही होगा हमारा सही आंसर, दो बटे तीन, दो बटे तीन होगा, ठीक है। अगला सवाल है, एक सिक्कों को, एक सिक्के को एक हज़ार बार उछालने पर पट आने की संख्या है चार सौ पचपन। कितनी संख्या है, चार सौ पचपन। तो पट आने की प्रायिकता क्या होगी, ध्यान समझना। तो सबसे पहले तो देखो सिक्कों को कितनी बार उछाला गया है, एक हज़ार बार, है ना। तो एक हज़ार बार जब उछाला गया तो पट कितनी बार आया है, चार सौ पचपन बार, चार सौ पचपन बार आया है पट। तो चित कितनी बार आएगा, चित कितनी बार आया होगा बताओ। जब चार सौ पचपन बार पट आया है तो चित आया होगा, यहाँ पे चित लिख लेना, तो चित आया होगा कितनी बार, एक हज़ार में से चार सौ पचपन को घटा देंगे, है ना, तो कितना होगा, पाँच सौ पैंतालीस होगा, है ना। तो पाँच सौ पैंतालीस बार क्या आएगा, चित आएगा, है ना। तो चित आने की प्रायिकता क्या होगी, कितनी बार आ रहा है, पाँच सौ पैंतालीस बार आ रहा है, है ना। और कुल कितनी बार सिक्के को उछाला गया है, सौ बार। तो पाँच सौ पैंतालीस बटा में, सॉरी हज़ार बार, तो पाँच सौ पैंतालीस बटा में हज़ार, अब ये क्या हो गया, जीरो दशमलव पाँच चार पाँच हो गया। देखो तो जीरो दशमलव चार पाँच चार पाँच कहाँ है, सी में है। तो यही हो गया हमारा सही आंसर, है ना। चलो अगला सवाल देखते हैं। एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबाज खेली गई तीस गेंदों में से छः बार चौका मारती है, तो चौका न मारने की प्रायिकता क्या है। तो देखो सबसे पहले वो महिला खेलती कितनी बॉल है, वो तीस बॉल खेलती है ना, और तीस गेंद में छः बार चौका मारती है, ठीक है। तो चौका कितनी बार नहीं मारती है, चौका कितनी बार नहीं मारती है, चौका तीस में से छः घटा दो तो चौबीस आ गया, तो चौबीस बार चौका नहीं मारती है। और कितना बॉल खेली है, तीस बॉल खेली है। तो इसका मतलब है कि चौका न मारने की प्रायिकता है चौबीस बटे में तीस, ठीक है। अब देखो छः चौका चौबीस और छः पच्चीस तीस कितना आ गया, चार बटे पाँच आ गया, है ना। तो चौका न मारने की प्रायिकता है चार बटे पाँच। देखो तो ऑप्शन में कहाँ है, ए में है, तो ए हो गया हमारा सही आंसर, ठीक है।
अगला सवाल देखते हैं, एक पासे में पांच से कम संख्या की प्रायिकता क्या होगी? तो एक पासा जब फेंका गया है ना, एक पासा फेंका गया और तो कुल संख्या क्या क्या आ सकती है? आपको पता है कुल छः संख्याएं आ सकती हैं, माने कि कुल परिणाम छः है, पाँच से कम यानी कि एक दो तीन या फिर चार आ सकता है। तो कितना संख्या है? चार संख्या है, तो ऊपर में चार लिख दीजिए, चार बटे छः यानी दो बटे तीन आ गया। यही सवाल इससे पहले भी था, है ना। तो सही आंसर हो गया इसका ए। ठीक है, चलो अगला सवाल है, एक पासा जिसमें एक दो तीन चार पाँच छः अंकित है, तो पांच उछाल के बाद दो अंक तीन बार आता है, तो प्रायिकता क्या होगी? तो जाहिर सी बात है पांच बार उछाला गया, कितनी बार? पांच बार, तो कुल संभावना कितनी है? पाँच, तो कुल अनुप्रयोग हुए पाँच। ठीक है, और दो बार दो अंक तीन बार आता है, दो अंक कितनी बार आता है? तीन बार, कितनी बार? तीन बार आता है। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जब पांच बार उछाला गया तो तीन बार दो दो आया, दो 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 आया। ठीक है, तो अगली बार जब पासा उछाला जाएगा तो दो आने की प्रायिकता क्या होगी, यही पता करना है। तो कितनी बार आ रहा है? तीन बार आ रहा है, तो तीन बटे पाँच हो गया, है ना। तो कुल घटना यानी कुल अनु अनुप्रयोग जो है उसको नीचे लिखते हैं और जितनी बार घटना घटी है उसको ऊपर लिखते हैं, तीन बटा पाँच हो गया प्रायिकता। तो इसका सही आंसर हो गया डी। अगला सवाल देखो, दो सिक्कों को उछालने की संख्या दस हो और चित आने की संख्या पाँच हो तो प्रायिकता क्या हो, का मान क्या होगा? तो कुल कितनी बार घटनाएं घटी हैं? दस बार घटी हैं, है ना। और चित कितनी बार आया है? पाँच बार आया है, तो चित आने की प्रायिकता क्या होगी? पाँच बटा में दस, काट दो, एक बटे दो हो गया। देखो तो एक बटे दो है आंसर में, बी में है, तो ये हो गया हमारा सही आंसर। अगला सवाल है, एक सिक्को सिक्के को एक हजार बार उछालने पर चित्त की बारंबारता है चार सौ पचपन, तो पीई का मान क्या होगा? तो जाहिर सी बात है एक सिक्के को एक हज़ार बार उछाला गया है और चित्त कितना आया है? चार सौ पचपन बार आया है, तो पीई माने कि चित्त आने की प्रायिकता पूछ रहा है, तो प्रायिकता कैसे लिखते हैं? जितनी बार आया है उसको ऊपर लिखते हैं और जितना बार उछाला गया उसको नीचे लिखते हैं। तो चार सौ पचपन बटा में एक हज़ार कितना होगा? जीरो दशमलव चार पाँच पाँच हो गया। देखो तो आंसर में कहाँ है? सी में है, तो सी ऑप्शन में है जीरो दशमलव चार पाँच पाँच। तो ये हो गया हमारा सही आंसर। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, दो सिक्कों को 500 बार उछालने पर दो चित 105 बार आता है तो प्रायिकता का मान क्या होगा? तो दो दो चित आने की प्रायिकता क्या होगी? उसी तरह से सवाल बनेगा, है ना। प्रायिक चित आया कितनी बार है? दो चित आया है 105 बार, है ना। और कुल आ, क्या गया, कुल कितनी बार घटनाएं घटी है, माने कुल कितने बार उछाला गया है सिक्के को? 500 बार, तो 105 बटा में 500। अब इसको काट दो, है ना। अब 500 देखो दोगे तो दो पचे दस और पाँच गई पाँच, और यहाँ से सौ, तो ये आ गया इक्कीस बटे में सौ। तो इसको क्या लिखोगे, जीरो दशमलव दो एक लिखोगे। जीरो दशमलव दो एक कहाँ है, ए में है, तो ये होगा हमारा सही आंसर। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, तीन सिक्कों की एक साथ दो सौ बार उछाला गया है ना। अब तीन सिक्कों को उछाला गया है कितनी बार, दो सौ बार, है ना। इसमें विभिन्न परिणामों की बारंबारता इस प्रकार नोट किया गया है कि तीन शीर्ष आता है तेईस बार, दो शीर्ष आता है बहत्तर बार, एक शीर्ष आता है सतहत्तर बार, कोई भी शीर्ष नहीं आता है अट्ठाईस बार। तो कुल कितनी बार उछाला गया है, दो सौ बार उछाला गया, ये आपको दिया गया है। अब पूछ रहा है यदि तीनों सिक्कों को पुनः एक साथ उछाला जाए तो दो शीर्ष आने की क्या प्रायिकता है, यही पूछ रहा है, ठीक है। तो प्रायिकता निकालना आसान है, कैसे निकालते हैं हम लोग, कुल सिक-, सिक्के को कुल कितनी बार उछाला गया है, दो सौ बार, तो नीचे में लिखेंगे दो सौ बार। अब पूछ रहा है दो शीर्ष आने की प्रायिकता, तो दो सौ, दो शीर्ष कितनी बार आया है, कितनी बार आया है, देखो कितनी बार घटना घटी है, बहत्तर बार। कितनी बार घटी है, बहत्तर बार, ठीक है। तो दो सौ और ऊपर में बहत्तर, ठीक है। अब काटो इसको, है ना, काटोगे तो ये कटेगा आठ नवा बहत्तर, अब पच्चीस अट्ठे दो सौ, है ना, नौ अट्ठे बहत्तर, पच्चीस अट्ठे दो सौ, तो नौ बटे पच्चीस आ गया, है ना। तो क्या हुआ, दो, दो शीर्ष आने की प्रायिकता हो गई नौ बटे पच्चीस, ठीक है। तो चलो अब ऑप्शन में देखते हैं नौ बटे पच्चीस किधर है। देखो नौ बटे पच्चीस डी में है, तो डी हो गया हमारा सही आंसर, है ना। अगला सवाल है, सिक्कों को उछालने की संख्या बढ़ाने पर भिन्नों का मान किसके सन्निकट हो जाता है, ठीक है। तो देखो मान लो कि एक सिक्के को तुमने उछाला दस बार, कितनी बार, दस बार, तो कुल संभावना कितनी है परिणामों की, बीस है, और चित कितनी बार आ सकता है, है ना। मान लो कि दस बार उछाले हो तो चित दस बार ना आएगा, तो दस बटे बीस हो गया, यानी कि हो गया एक बटे दो, यानी कि जीरो दशमलव पाँच हो गया, ठीक है। अब जब सिक्कों की संख्या बढ़ाओगे तो प्रायिकता जो है, भिन्नों का मान जो है वो जीरो दशमलव पाँच के सन्निकट होता जाएगा, मतलब कि उसी के आसपास होता जाएगा, ठीक है। क्योंकि ऐसे भी हम लोग जानते हैं कि किसी भी घटना की प्रायिकता जीरो और एक के बीच में होता है, तो कहाँ होगा, जीरो दशमलव पाँच के आसपास में होगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो गया सी। ऐसे कर भी सकते हो कि दो सिक्के को मान लें कि दस बार उछाला तो कुल संभावनाएं कितनी है और चित आने की संभावना कितनी है, इसको निकाल के देखो वो जीरो दशमलव पाँच के आसपास ही आएगा। ऐसे याद रखो, है ना, याद रखने वाली बात है कि सिक्के को उछालने की संख्या बढ़ाने पर भिन्नों का मान जीरो दशमलव पाँच के सन्निकट होता जाता है। एक सिक्के को पाँच सौ बार उछाला गया है, इसमें से दो सौ पैंतालीस बार हेड आता है, तो हेड आने की प्रायिकता क्या है, जितनी बार उछाला गया है नीचे लिखो और जितनी बार घटना घटी है उसको ऊपर लिखो, है ना, और इसको काट दो, जो रिजल्ट आएगा वही क्या होगा, हमारा आंसर आएगा। काटो इसको, देखोगे काटोगे तो पाँच से काटोगे तो ये हो जाएगा पाँच चौका बीस और चार बच गया तो नौ पचे पैंतालीस और ये हो गया सौ, है ना, यानी कि उनचास बटा में सौ हो गया। उनचास बटा सौ को क्या लिखते हो, जीरो दशमलव चार नौ लिखते हो, तो ये है ना आंसर, कहाँ पे, डी में आंसर। तो यही हो गया हमारा सही आंसर, ठीक है। तो चलो इस तरह से इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल थे उन सबों का हल हम लोगों ने देख लिया है और बाकी आप लोगों से मुलाकात होगी फिर अगले चैप्टर में। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ध्यान रखिए और अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और नहीं किया तो अभी कर लीजिए। जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में अपने सवाल और सुझाव लिखिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।